जारखंड भूमी अधिग्रहन संशोदन विधेक को राष्टपती से मन्जूरी मिलने के बाद से सियासी हलचले तेज हो गई हैं। भूमी अधिग्रेहन संबंधित कानून बने होने के बावजूद भूमी अधिग्रेहन संशोदन बिल पेश करने से विपक्ष ने एक जुट होकर रगवर्दास सरकार को घेरा है अगर वो रहियत नहीं जमीन देना चाहता है तो सरकार जोर जबर जस्ति करके जमीन नहीं ले सकता है ये भी कानून लेकिन अभी मौजूदा सरकार ने जो परक्रिया बनाया है जमीन लेने का ना आप वो किसानों से कोई बात पूछेगा ना रहियतों से कोई बात पूछेगा और ना ही आप से कोई अजाज़त मांगेगा वो सीधे तोर पर आपके गाउं में पंचायत में जीले में परक्रण में आएगा जहां मन करेगा जिसका मन करेगा उसका जमीन अदिग्रण करेगा ओजरखन में जमीन अदिग्रण के लिए पहले से भी करूंन बने हुए थे और इसको ले करकेap सड़क बने कारखाने बने अस्पताल बने हर दरह के विकास के कार हुए लेकिन कई बार कुछ रहेतों के अडियल रूख अपना लेने से यहां पेच मस्भी जाता था विकास का रिपादित होता था बने के लिए लगवर्दास की सरकार ने भूमी अधिकरान संसोधन बिल पास करा लिया और इसको राश्पति का हस्ताक्षर हो गया और इसके बाद ही यहां विकास और बिनास को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष की राजनीती तेज हो गी अब 2019 के चुनाव में विकास का सिक् पत्ति बताएगा दुमका से पंजाब केसरी के लिए बिरेंदर कुमार जहांद